How to fix OnePlus 3 automatically switch off problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने वन प्लस के डिवाइस में automatically switch off problem solve कैसे कर सकते हैं। कभी कभार दोस्तों क्या हो जाता है, हम जब अपने मोबाइल को यूज़ कर रहे होते हैं वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाते हैं अपने आप, ठीक है। तो ये रात में भी हो सकते हैं, दिन में भी हो सकते हैं, कभी भी हो सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आपके मोबाइल पे कुछ प्रॉब्लम्स के वजह से भी हो सकते हैं, कुछ इश्यूज़ के वजह से हो सकते हैं, बग प्रॉब्लम हो सकते हैं, ठीक है। साथ ही साथ दोस्तों कोई सेटिंग जो है उसके वजह से भी प्रॉब्लम आती है कई बार। तो मैं आपको कंप्लीट सॉल्यूशंस इस वीडियो में बताने वाला हूँ। मैं आपको एक सेटिंग बताने वाला हूँ, तो आप उसको भी चेक ज़रूर से कर लेना, क्योंकि दोस्तों हमेशा उसके वजह से भी प्रॉब्लम आते रहते हैं, ठीक है। चलिए दोस्तों वीडियो को बिना देर के हुए शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें, और अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों अगर आपकी मोबाइल ऑटोमेटिक स्विच ऑफ होते जा रहा है, सबसे पहले आप मोबाइल को रिस्टार्ट कर लीजिए, ठीक है। रिस्टार्ट करने के बाद आपको सेटिंग पर जाना है, स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पे दोस्तों आपको मिलेगा एक ऑप्शन, ठीक है। तो ये जो ऑप्शन है दोस्तों ये आपको यूटिलिटीज़ या फिर सिस्टम के अंदर पे आसानी से मिल जाएगा। ओके, यूटिलिटीज़ के ऑप्शन पे शेड्यूल पावर ऑन ऑफ है। अगर गलती से भी ये जो सेटिंग है सेकेंड वाला पावर ऑफ, ये टाइम सेट हो जाते हैं, कभी भी सेट हो सकते हैं। अगर ये गलती से भी इनेबल हो जाते हैं तो आपके मोबाइल ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, ठीक है, एज सजेस्टेड टाइम। तो आपको ये सबसे पहले चेक करना है, ठीक है। अगर ऑन है ऑफ कर दीजिए, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। लेकिन अगर आपका ये प्रॉब्लम नहीं है तो आपको मोबाइल पे अभी चेक करना होगा आपके स्टोरेज स्टोरेज को जो है दोस्तों यहाँ पे फ्री आप स्पेस पर क्लिक करके थोड़ा सा फ्री आप कर दीजिए, ठीक है। इससे आपका कैश वगैरह क्लियर हो जाएगा। मोबाइल पे कोई भी बैड एप्लीकेशन यानी कि कोई भी अनजान वेबसाइट से इंस्टॉल किया हुआ एप्लीकेशंस डिलीट करें, ठीक है। एंड साथ ही साथ दोस्तों मोबाइल पे कई ज़्यादा एप्लीकेशन है तो आप उनको भी डिलीट करें, तो इससे दोस्तों आपको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होगा, यहाँ पे प्रॉब्लम्स आपका सॉल्व हो जाएगा। क्योंकि दोस्तों एप्लीकेशंस अगर आपके मोबाइल पे ज़्यादा से ज़्यादा जो है रन करते हैं तो आपको प्रॉब्लम हो सकते हैं, ठीक है। तो आपको कुछ एप्लीकेशन जो है उसको भी क्लीन अप करना होगा। <clears throat> साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पे ये सब करने के बाद, ठीक है, आप अपने मोबाइल के जो सॉफ्टवेयर है उसको भी अपडेट कीजिए। उसके लिए आपको सेटिंग पर जाना है, स्क्रॉल डाउन करना है, सिस्टम पर जाना है और सिस्टम अपडेट मिल जाएगा, जाके सॉफ्टवेयर को अपडेट कर लेना। तो इससे दोस्तों आपका जो प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो अगर आपका मोबाइल ऑटोमेटिक स्विच ऑफ होते हैं तो आप ये सारे सॉल्यूशन फॉलो अप कर सकते हैं।
तो इन सबसे दोस्तों आपको काफ़ी ज़्यादा जो है मदद मिल जाएगा, ठीक है। सबसे पहले तो आपको रिस्टार्ट करना है, मोबाइल के कैश क्लियर करना है एंड एप्लीकेशंस को चेकआउट कर लेना है, अनयूज एप्लीकेशन को डिलीट करें, ठीक है। और बैकग्राउंड यूजेस चेक करते रहिए मोबाइल का, सारे साथ कोई बैड एप्लीकेशन है तो उनको डिलीट कीजिए, मोबाइल सॉफ्टवेयर अपडेट कीजिए। तो इन सबसे आपका जो प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाएगा। तो आप पहले इनको फॉलो करके देखिए, अगर फिर भी प्रॉब्लम होते हैं तो मोबाइल को सेफ मोड पे रिबूट करें। उसके लिए क्या करना है, आपको power button press and hold करना है। उसके बाद दोस्तों आपको मिलेगा पावर ऑफ बटन, तो यहाँ पे टैप करके रखना है और ओके कर देना है। <clears throat> जैसे ओके करेगा आपके मोबाइल रिबूट हो जाएगा सेफ मोड पे, ठीक है। तो इस तरीके से आप सेफ मोड पे अपने फ़ोन को रिबूट करें एंड then checkout करके देख सकते हैं कि आपके जो इश्यू है वो फिक्स्ड हुआ है या नहीं हुआ है। अगर प्रॉब्लम अभी भी आ रहा है तो आप जाइए दोस्तों मोबाइल के सेटिंग पर, स्क्रॉल डाउन करें, ठीक है। एंड अभी दोस्तों आप जाइए अपने सिस्टम पर, रीसेट ऑप्शन पे क्लिक करें एंड then reset कर दीजिए अपने मोबाइल को। फैक्ट्री डेटा रीसेट करना है और उसके बाद जाके प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। अगर आप मोबाइल पे हाई गेमिंग वगैरह करते हैं, ठीक है, तो वो सब आप अवॉइड कीजिए, क्योंकि दोस्तों हाई गेमिंग वगैरह करने से भी स्विच ऑफ प्रॉब्लम आ जाते हैं, ठीक है। तो यह है दोस्तों आपका सॉल्यूशन। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.